Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का Part-6 करेंगे। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का ही पार्ट 1 टू पार्ट 5 मैंने बना दिया था। आई होप आपने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे। तो now without wasting much time हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का Part-6 स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या दिया है। पहला क्वेश्चन दिया है feeling inside you which tells you what is right and what is wrong. मतलब आपके अंदर की फीलिंग जो आपको बताती रहती है कि आप क्या सही कर रहे हैं और क्या गलत कर रहे हैं, अंतश्चेतना। तो इसका जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होगा वो होगा ऑप्शन बी कॉन्शियंस, क्योंकि कॉन्शियंस का मतलब होता है अंतश्चेतना। हमारे अंदर एक भावना आती है जो हमें बताती है कि हम क्या सही कर रहे हैं और क्या गलत कर रहे हैं, इसे ही बोलते हैं कॉन्शियंस। ऑप्शन ए दिया है क्लेवरनेस। क्लेवरनेस का मतलब होता है चतुराई या फिर बुद्धिमानी। ऑप्शन बी कॉन्शियंस मैंने आपको बता दिया। ऑप्शन सी इज कॉन्शियसनेस, मतलब a state of being able to see, hear, feel etcetera, मतलब सजगता या फिर होश। And option D is fear. Fear का मतलब तो आप सभी जानते हैं, डर। तो होप आपको ये पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्लियर होगा। आगे बढ़ के अगला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखते हैं। Loss of memory. Loss of memory मतलब याददाश्त का खो जाना या फिर याददाश्त का चला जाना। इसे हम बोलेंगे ऑप्शन बी एमनीजिया, क्योंकि एमनीजिया का मतलब होता है याददाश्त खो बैठने की अवस्था। अब ऑप्शन ए देखिए एम्ब्रोजिया। एम्ब्रोजिया का मतलब होता है अमृत। ऑप्शन बी एमनीजिया मैंने आपको बता दिया। Option C is insomnia. Insomnia का मतलब होता है इनएबिलिटी टू स्लीप, मतलब अनिद्रा। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग सो नहीं पाते तो हम लोग बोलते हैं यार इंसोम्निया से सफ़र कर रहे हैं। ऐसा नहीं होता। इंसोम्निया एक रात को नींद नहीं आई उसे नहीं बोलेंगे। इंसोम्निया मतलब कुछ लोगों को ये बीमारी होती है, ये रोग होता है कि उनको नींद ही नहीं आती है रात रात भर, तो सो ना सकने का रोग, इसे ही हम बोलेंगे insomnia. Option D is forgetting. Forgetting का मतलब होता है कुछ याद ना रहना, चीज़ों को भूल जाना, बातों को भूल जाना, इसे बोलते हैं फॉरगेटिंग। तो होप आपको लॉस ऑफ मेमोरी का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पता चला। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर एमनीजिया। अगला हम अपना वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखते हैं।
वर्ड्स ऑफ सिमिलर मीनिंग, वो शब्द जिनका मीनिंग सेम हो, सिमिलर हो, उन्हें क्या बोलेंगे? अब इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिनोनिम्स, क्योंकि सिनोनिम्स का मतलब होता है वर्ड्स ऑफ सिमिलर मीनिंग, मतलब पर्यायवाची या फिर समानार्थी शब्द। अब ऑप्शन ए देखिए, होमोनिम्स। होमोनिम्स का मतलब होता है words having the same spelling और प्रोनाउंसिएशन बट डिफरेंट मीनिंग। ऐसे शब्द जिनकी स्पेलिंग सेम है, उनका प्रोनाउंसिएशन मतलब उनका उच्चारण भी सेम है, लेकिन उनका जो मीनिंग होगा, उनका जो अर्थ होगा वो अलग-अलग होगा। इनको बोलते हैं हम homonyms. Option B is pseudonyms. Pseudonyms means a name used by a writer instead of his और हर रियल नेम। जो लेखक लोग होते हैं, जो कवि वगैरह होते हैं, आपने देखा होगा वो अपना कुछ उपनाम इस्तेमाल करते हैं, मतलब अपने असली नाम की जगह, अपने रियल नेम की जगह पे कोई दूसरा नाम यूज़ करते हैं, उपनाम यूज़ करते हैं, उसे ही हम बोलते हैं pseudonyms. Option C is antonyms. Antonyms का मतलब होता है वर्ड्स ऑफ अपोजिट मीनिंग, विलोम शब्द। ऐसे शब्द जिनका जो अर्थ होगा वो एकदम विपरीत होगा, उसे बोलेंगे हम एंटोनिम्स। तो होप आपको वर्ड्स ऑफ सिमिलर मीनिंग का वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पता चला। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिनोनिम्स। अगला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखते हैं, टू स्ट्रगल हेल्पलेसली, मतलब बेबस होके संघर्ष करना, इसे बोलेंगे हम लोग ऑप्शन ए फ्लाउंडर, क्योंकि फ्लाउंडर का मतलब होता है टू मूव विथ डिफिकल्टी, मतलब लड़खड़ाना, चलते चलते अगर डगमगा जाए, लड़खड़ा जाए, उसे ही बोलते हैं फ्लाउंडर। ऑप्शन बी देखिए फाउंडर। फाउंडर का मतलब होता है संस्थापक, मतलब जो किसी नई संस्था को शुरू करे उसे बोलेंगे founder. Option C is fumble. Fumble का मतलब होता है किसी चीज़ को टटोलना, लापरवाही से ढूँढने की कोशिश करना या फिर टटोलना, इसे बोलेंगे fumble. Option D is finger, मतलब उंगली। तो होप आपको टू स्ट्रगल हेल्पलेसली मतलब बेबस होकर संघर्ष करना, लड़खड़ाना, इसे बोलेंगे फ्लाउंडर। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है one who tends to take a hopeful view of life, मतलब जो जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा आशावादी हो उसे क्या बोलेंगे? तो इसे हम बोलेंगे ऑप्शन डी ऑप्टिमिस्ट, क्योंकि ऑप्टिमिस्ट का मतलब होता है वो व्यक्ति जो कि अपने जीवन के प्रति और अपने भविष्य के प्रति बहुत ज़्यादा आशावादी है कि आगे जो भी चीज़ होंगी बहुत अच्छी होंगी, जिसका माइंडसेट एकदम पॉजिटिव होता है, उसे ही हम बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। ऑप्शन ए देखिए मैग्नेट। मैग्नेट का मतलब होता है a person who is rich, powerful and successful, ऐसा इंसान जो धनी, शक्तिशाली या फिर सफल है, उसे बोलते हैं magnate. Option B is creator. Creator का मतलब होता है अ पर्सन हु प्रोड्यूसेस और क्रिएट्स समथिंग न्यू, ऐसा इंसान जो किसी नई चीज़ का निर्माण करता है इसे हम लोग निर्माणकर्ता या फिर सृजनकर्ता बोलेंगे। Option C is pacifist. Pacifist का मतलब होता है अहिंसावादी या फिर शांतिवादी, ऐसा इंसान जो कि हिंसा को अनुचित समझता है। A person who believes that violence is unjustifiable, इसे हम बोलेंगे पैसिफिस्ट। तो होप आपको ऑप्टिमिस्ट का भी मीनिंग क्लियर होगा और ये जो हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है उसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी ऑप्टिमिस्ट। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन डिस्कस किए। आई होप आपको ये सारे ही क्लियर होंगे। अगर स्टिल कोई डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाया करे। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.